नमस्कार धन्यवाद योगी जी इतनी विस्तार से अपने सारी बाते रखी है उत्तर पुदेश के नागरिकों के साथ साथ देश के नागरिकों को भी ध्यान आता होगा के उत्तर पुदेश में चहूं दिख्षाओं में विकास कितना तेजी से हो रहा है हकीकतों के आधार पर आपने विस्तार से उन बातों को बताया है भाईयों बहनों आज मेरट गाजियाबाद अलीगर्ड हापूर और नोएड़ा के सभी नागरिक भाईयों बहनों को मुझे वर्चुली आप सबको नमन करने का आप से बात करने का मोका मिला है इस कारक्यम में उपस्तित भारतिय जनता पार्टी के सभी उमीदवार आपके सुख दुख के साथ ही ऐसे हमारे भारतिय जनता पार्टी के सारे कार करता आज जब मैं आप सबसे बात कर रहा हूं तब यह पूरा छेत्र चौदरी चरण सींजी राजा महेंदर पताब सींजी मेजर धांचन जी जैसे अनेक व्यक्तित्वों की जन्मभुमी और कर्मभुमी रहा है इस छेत्र ने बावुजी कल्यान सींजी के रूप में एक विजनरी एक समर्पित गरीबों दलीतों बंचितों पिछडों के लिए काम करने वाला जन प्रतिनिती देश को दिया है आज़ादी के आंदोलन में एहम भुमी का निभाने वाले इस छेत्र को इस छेत्र के लोगों को और जब देश आज़ादी का 75 वर्ष मना रहा है तब देश वासी आपके प्रति गवरव करते हैं मैं आज आप सब को प्रणाम करता हूं साथियों कल वसंत पंच्वी का बड़ा महत्वपुन त्योहार है मा सरस्वती के पूजन का दीन है मैं आप सभी को वसंत पंच्वी के इस पावन परव के लिए अग्रिम शुकामनाय देता हूं साथियों अभी कोरोना की बज़स से हम लोग रूपरू मिलते समुमें बाते करते उसका तो हमारा एक लंबा अनुभव है लेकिन आप वर्चुल मिलने का नया अनुभव ले रहे हैं नए यूग में नया अनुभव और डिजिटल व्यवस्ता से हम मिल रहे हैं मुझे आध है इस साल की शुरू आप मेरा पहला दौरा मेरट का ही हुआ था उस दिन मौसम खराब था और इसलिए मुझे सड़क मार्क से आना पड़ा था लेकिन मेरट एक्सप्रेस्वे की वज़़ से मैं एक गंटे से भी कम समय में दिल्ली से मिरट पहुँच गया था इस एक्सप्रेस्वे का सिलान्यास करने का सौभाग्य देश्वास्यों ने मुझे दिया था मैं इस बात का और इस बात का ये भी सबूत है कि भाजपा की सरकार जो कहती है वो करके दिखाती है जो काम शुरू करती है उसे पूरा करके दिखाती है भाई और बहनों आज़ादि के बात यूपी ने अनेक चुनाव देखे है अनेक सरकारे बंती बिगड़ती देखी है लेकिन ये चुनाव सबसे अलग है ये चुनाव यूपी में श्राम्ती के स्थाहित्व के लिए है विकास की निरंतरता के लिए है प्रशाशन में सुशाशन के लिए है यूपी के लोगों के तेज विकास के लिए है ये चुनाव सुरक्षा सम्मान और सम्रद्धी की पहचान को बनाए रखने के लिए है और ये चुनाव हिस्ट्री सीटर्स को बहार रखने के लिए नई हिस्ट्री बनाने के लिए है और मुझे खुशी है कि यूपी के लोगों ने ये मन बना लिया है कि दंगाईयों को माफियाओं को पर्दे के पीछे रह करके यूपी की सत्ता हथियाने नहीं देंगे आज जिन छेत्र के मतदाताओं से मैं बात कर रहा हूँ वो अच्छी तरह समझते हैं कि उद्योगों के लिए व्यापार कारोबार के लिए कानून व्यवस्ता का राज होना कितना जरूरी है कोई सोच नहीं सकता था कि यूपी में कभी अपरादी माफिया काबू में आएंगे लेकिन योगी जी ने कानून का राज स्थापित किया है गुन्दा गर्दी करने वालों को यह समझ आया है भाईयों बहनों 21 सदी में यूपी को लगातार ऐसी सरकार चाहिए जो डबल तेजी से काम करें डबल तेजी से विकास करें और यह काम डबल इंजिन की सरकार ही कर सकती है 2017 में डबल इंजिन की सरकार बनने के बाद गरीबों के लिए घर बनाने की स्पीड कई गुना बड़ी है कनेक्टिविटी के इंफ्रस्ट्रक्टर के निर्माण की स्पीड डबल हुई है मेट्रो कनेक्टिविटी इक्का दुक्का शहरों से आज उत्तर प्रदेश के दस शहरों तक पहुँच रही है एल्पीजी गैस कनेक्शन का दाइरा जो लगवर आधी आबादी तक ही सिमित था आज शत्र प्रतिशत हो रहा है साथियों आज हम एक ऐसे संकट काल से गुजर रहे हैं पुरा विश्व एक वैश्विक महामारी के संकट से जूज रहा है सो साल में सो साल में इतना बड़ा संकट कभी मानवजाद को वैश्विक स्वरूप में नहीं आया इस संकट काल में भी यूपी ने डबल इंजिन का डबल लाप देखा है इसी कोरोना काल में अलिगड में राजा महेंदर प्रताप सिंजी के नाम पर विश्व बिद्यालय बनना शुरू हुआ मेरट में मेजर ध्यान चनजी के नाम पर खेल विश्व बिद्यालय स्पॉर्ट उनिवर्सिटी का चलानीयाद भी हो चुका है टीके और मुप्त रासन से लेकर रोजगार तक यूपी में योगी जी की सरकार ने हर ख्षेत्र में तेजी से काम किया है साथियो आज यूपी में कोरोना वैवसिन की पहली डोच शत्र प्रतिशत लोगों को लग चुकी है सत्तर प्रतिशत से अधीज लोगों को दूसरी डोच भी लग चुकी है और अभी योगी जी विस्तार से इसका पुरा ब्योरा दे रहे थे ये यूपी के लोगों का उन लोगों को करारा जवाब है जो अफ़ाएं फैला कर कभी वैक्सिन पर प्रस्टन लगा देते थे, प्रस्टन चिन्न लगा देते थे, कभी वैक्सिन लगवाने के लिए लोगों ड़ना रहे थे, मेरे प्यारे देश वासियों, जना सोचिये, जिन जिन लोगों ने वैक्सिन के खिलाब अफ़ाहे फ्यलाई, कि सामान ने मानवी के मन को विचलित किया, आपका मेरी बातों में भरोसा था, आपने मेरी बात को मान करके वैक्सिन के लिए आगे आये, लेकिन सोच रीजिये, इस प्रकार की विक्रत मानसिक्ता के साथ, अगर देश में वैक्सिन के खिलाब जो बाते बताई गई थी, वो लोगों ने मान ली होती, और वैक्सिन के इतने डोज देश में ना लगे होते, और कब एमिक्रोन जैसा नया वेव आ जाता, तो क्या होता, मेरे देश के गरीबों का क्या होता, लेकिन राजनीती के गंदी हरकतों में डुबे हुए लोग, मानव के जीवन के साथ खेलने से भी, पीछे नहीं रहे, और अफ़ाएं फैला दिये, मैं देश वाजिकों का भारी हूँ, कि आपने इंकी बातों को नहीं माना, वेक्सिन लगवा दिया, मैं आपका रुदेश से अभिनन्दन करता हूँ, आपने भी वेक्सिन लगवा करके देश को बचाने में मदद की है, आप लोगों ने ऐसे लोगों को दो टूप समझा दिया है, कि समाजबादी जूट, एक बल भी तिक नहीं सकता, भाई और बहनों, एक्स्प्रेस वे हो, एरपोर्ट हो, मेट्रो हो, ग्रामीर सडके हो, प्रधान मंत्री ग्राम समढग सडक योजना हो, हो, गरीबों के लिए आवास हो, हर घर जल पहुचाने का अभ्यान हो, बीते सानों में हर काम, हर काम में अभुत्पुर्वत तेजी आई है, 2017 से पहले, जो सरकार थी, उसने एक्स्प्रेस वे के नाम पर कैसी लूट बचाई, ये आप मुझसे जानदा जानते हैं, योगी जी की सरकार में, पुरवान्चल और दिल्ली मेरट एक्स्प्रेस में पूरे हो चुके हैं, और पांच एक्स्प्रेस वे पर तेजी से काम चल रहा है, जब प्रयास इमानदार हो, तो काम ऐसे ही असरदार होता है, आज़ादी के इतने सालों तक, राजधानी से इतने नदिक होने के बावजूर, मेरट अलिगड सही के पूरा खेत्र दिल्ली से कितना दूर था, पहले जब दिल्ली से गाजियाबा, मेरट या अलिगड जाने की बाद भरी होती थी, तो लोगों के माथे पर पस्षीना आ जाता था, इनका विकास भी कागजी था, और ये समाजवादी भी, ये सिद्ध हो चुका है, कि ये सिरफ और सिरफ परिवारवादी है, जब पी डबल इंजिन की सरकार ने जमीन पर काम किया, और आज दिल्ली से दूरी सिर्फ कुछ मिनिटों की रह गही है, साथियों, जिस गाजियाबाद से यूपी का उसको गेटवे माना जाता है, उसकी कनेक्टिविटी पाँच साल पहले क्या थी, ये भी आप भली भाती जानते हैं, गाजियाबाद, मेट्रो का विस्तार, इस्टन पेरिफेरल एक्सप्रेस वे का निर्माण, और हिंदर एर्पोर्ट से इस खेत्र की कनेक्टिविटी अब बहतर हुई है, दिल्ली, गाजियाबाद, मेरट, रीजनल रेपीट ट्रांजिस सिस्टेम, इसे और मजबुती देगा, अलिगड में जो डिफेंस कोरिडोर का काम शुरू हुआ है, वो इस खेत्र में छोटे उद्योगों को बहुत मदद करेगा, इससे युवाओं के लिए भी रोजगार के नए आउसर बनेंगे, अलिगड का ताला हो, मेरट का कैंची उद्योग हो, या फिर स्पोर्ट इंडस्ट्री, सरकार के प्रयासों से अब और ससकत हो रही है, इसे वन डिस्ट्रीक, वन प्रोड़क अभ्यान से भी मदद मिल रही है, साथियों, इस साल के बजेट से, यूपी के करीब, हमारे गरीब बर्ग, मद्यम बर्ग, किसान के जीवन में सार्थक बढ़ला आने वाला है, जब से ये नया बजेट आया है, तो पूरे देश में, इसकी भूरी भूरी प्रसंसा हो रही है, ये देश के गरीब की जरुरत, मिडल क्लास और युवा भारत की आतांचाओं को बल देने वाला बजेट है, गरीब परिवारों, गरीब बहनों के लिए, असी लाग पक्के घर, करीब चार करयोड गरीब बहनों के घर में, नल से जल, देश की पहली राष्ट्रिय डिजिटल युनिवर्सिटी, ये जितने भी प्रावधान है, वो गरीबों को, गरीब परिवारों के युवाओं को, गरीमा देंगे, आगे बढ़दे की शक्ति देंगे, पानी से जुड़ी परियोजनाओं के लिए भी, एक बहुत बड़ा प्रावधान किया गया है, जो पानी की कमी से जूद रहे हैं, ऐसे युपी के अनेक श्युत्रों को, राहत देगा, इस बजेट से, युपी के गावों और शहरों की स्वच्चता के लिए, एक बहुत बड़ी राशी का प्रावधान किया गया है, प्रदान मंत्री ग्रामसरण योजना के लिए भी, जो बहुत बड़ी राशी रखी गई है, उससे भी, युपी के गावों गरीब और किसान को, वारा नसी कोलकता एक्सप्रेस वे हो गोरकपूर सिलिकूरी कोरिडोर हो बजेट में प्रस्तावित ऐसे हजारों करोड रुपिय के प्रोजेक्ट यूपी की कनेक्टिविटी को और मजबूत करेंगे और ये प्रोजेक्ट साथ में रोजगार भी लाते हैं भाई और भेनों ये कागजी समाजवादी जो स्ट प्रतिशत परिवारवादी है और उनके सहियोगी इतने सानों तक सत्ता दे रहे हैं लेकिन खेती की समस्या और किसानों की परेशानी को इनोंने समझा ही नहीं दसकों से खेती की जो व्यवस्ता चली आ रही थी जिससे किसान परिशान था उसको सुधारने का सास इनोंने जुटाया ही नहीं क्योंकि स्थीतियों को बदलने में महनत करनी पड़ती हैं इसलिए स्थीती जोंकी त्यों रहे यही कोशिश इनोंने की क्योंकि वो तो सोते सोते सपने देखना यही तुमका काम है लेकिन डबल इंजिन की सरकार को खेती और किसान के वर्तमान और वविश्य की चिंता है इसलिए क्रिशी का बजेट पिछली सरकारों की तुल्ना में आच्छे गुना हो चुका है पी-ए-म किसान सम्मान नीधी के सतर हजार करोड रुपिय में से बहुत बड़ा हिस्सा उत्तर पदेश के छोटे किसानों को मिलेगा अपनी उपज की कीमत के लिए कई कई महिनों किसानों को इंतजार करना पड़ाता डबल इंजिन सरकार अब तुरंट एमेस पी को बैंक खाते में जमा कर रही है एमेस पी खत्म हो जाएगा जैसे वैक्सिन के अफ़ाए फेलाई ना वैसी इसकी भी अफ़ाए फेलाई जूट बोलो अफ़ा बहलाओ गुमरा करो इससे उपर इनके पास कोई हत्यारी नहीं बचे हैं मेस पी खत्म हो जाएगा यह अफ़ाए फेलाने में इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी लेकिन यूपी में दबल इंजिन की सरकार ने 2017 से पहले की अपिक्षा मेस पी पर खरीद में कई गुणा अधिक बुद्धी की हैं छोटी मोटी बुद्धी नहीं इस वर्थ भी यूपी सही देश के किसानों को लाखों करोड रुपिये मेस पी के रुप में मिले वाले हैं अफ्वाओं की राजनिती करने वाले ये वही दल है वही नेता है जिनकी सरकारों ने यूपी की करीब दो दर्जन से जादा चिनी मिलों में ताले लगा दिये थे उनको अलिगड ताले लगाने के लिए याद आया और योगी जी बड़े विस्तार से इसका वर्णन कर रहे हैं गन्ना किसानों का बकाया सालों साल चलता रहता था योगी जी की सरकार ने बीते पांच सालों में पुराने बकाय सहीत देड़ लाग करोड रुपिय से अधिक का भुक्तान किया है पिछली सिजन का भी लगबग पुरा भुक्तान हो चुका है और इस बार का भी बकाया तेजी से निप्टाया जा रहा है यही नहीं योगी सरकार ने नई चीनी मिले भी बनाई है और अनेग पुरानी चीनी मिलोगी ख्षमता का विस्तार और आदुनी करम भी किया है गन्ने से इथेनॉल बनाने की बहाद बड़ी ख्षमता अब यूपी में तयार हो रही है एक पकार से यूपी का इथेनॉल देश को दोड़ाएगा यह ताकत पैदा कर रहा है योगी जी की जरकार इसलिए तो यूपी के गन्ना किसान भी आज कह रहे हैं कि फर्क साफ है चाथियो एक फर्वरी को जो बजट आया है उसमें यूपी सही पूरे देश की खेती में पारंपारिक्ता और आदुनिक्ता के संगम का भी एक अध्वुत भीजन है एक तरफ गंगाजी के किनारे प्राकृतिक खेती केमिकल फ्री खेती किसानों की लागत कम करने वाली खेती को प्रुच्छाइद किया जा रहा है वहीं दूसरी तरफ किसानों को ड्रॉन और दूसरी आदुनिक टेक्लोलोजी के ब्यापगुप्यों के लिए मदद का प्रावधान किया जा रहा है इस बजेट में मोटे अनाज से अधिक लाग का प्रोटसान भी है और फूर्ड प्रोसेसिंग उद्ध्योग वर अधिक निवेश की प्रतिबद्दता है और जब मोटे अनाज की बात करते हैं तो उसका सीधा सबन छोटे किसानों से आता है कठीन से कठीन भूमी पर महनत करके छोटा किसान जो पैदा करता है वो जदाचर मोटे धान पर ही जाना करता है इसलिए साथ्यों पांच साल पहले तक ये हम समझें कि माफियावादी केंद्र की योजनाओं का लाब यूपी के गरीब दलीद पिछडे तक नहीं पहुँचने देते थे केंद्र की योजनाओं में उनकी मनमानी नहीं चलती थी प्रस्टाचा नहीं चलता था इसलिए ये उन योजनाओं में ब्रेक लगा कर बैखते थे कटकी कमपनी बंद हो जाती थी यूपी के लोगों की सेवा की भावना से काम कर रही योगी जी की सरकार ने पहले के सारे गलत तरीके बदल दी इसलिए आपको इस बार भी बहुत सावधान रह करके मतदान के लिए जाना है आप याद कीजिए अगर इन्हें मौका मिल गया किसानों को मिल रही हजारों करोड की मदद ये परिवारवादी नकली समाजवादी बन करा देंगे किसानों के बैंक एकाउंट में जो MSP का पैसा जा रहा है ये परिवारवादी समाजवादी नकली समाजवादी उसे भी रोग देंगे आपको इस कोरोना काल में जो मुप्त राशन मिल रहा है ये सिरफ अपना परिवार का पेट भरने वाले लोग नकली समाजवादी आपको भूखा छोड़ेंगे ऐसे लोग हैं गरीबों को पांच लाख रुपिये के मुप्त रिलाज की जो सुविदा हमारी सरकार ने दी ये परिवार के सुख के लिए जीने वाले लोग उसको भी बंद करा देंगे गरीबों के दलीतों के पीछड़ों के बच्चों को जो स्कॉलर्जिप मिलती हैं ये परिवार के बच्चों का भला देखने वाले आपकी और देखेंगे भी नहीं और पता नहीं स्कॉलर्जिप कहां इदर उदर चली जाएंगी गरीब के कल्यार की सभी योजनाओं पर ये चीनी मिलों की तरह ताना ही लगाने वाले हैं और कुछ वो करी नहीं सकते हैं आप हमेशा याद रखिएगा ये मद्यम्बर की जेप पर डाकाट डाल कर रियल एस्टेट माफिया को दे देंगे नोएडा गाजियाबाद के लोगों से बहतर इन्हें कौन जानेगा राशन माफिया से लेकर कमिशन माफिया तक ठेका माफिया से लेकर खनर माफिया तक नकली कहने के समाजवादी और पूरी तरफ परिवारवादी फिर पुराने अवतार में आने के लिए तयार मैठे भाई और बहनों माफ्या से इस लराई में हमारी सबसे बड़ी ताकर हमारी माताएं हैं हमारी बहने हैं हमारी बेटियां पुत्तर प्रदेश की बहनों बेटियों ने विशेश रुप्से गरी दली पिछडे बर और मुश्लिम बहन बेटियों ने सुशासन के डबल इंजिन का अनुबाव इन पांच वर्षों में किया हैं दंगाईयों और दबंगों को खूली छूट देने वालों की सरकार ने सबसे बड़ा हित बहनों का बेटियों का किया है भाजपां दंके की चोट पर कह रही है कि दबंग और दंगाराच यूपी में अम नहीं लौट सकेगा बीते पांच वर्षों में कानून का राज स्थापित करने के लिए पुलीस में लगबग डेड़ लाग भरतियां हुई है इस में और इस से पहले के पंदरा सालों में सवा लाग से भी कम भरतियां हुई थी इस में भी अगर बेटियों की भागी दारी देखी जाएं तो दो हजार सप्रा से पहले यूपी में बारा हजार से भी कम महिला पुलिस कर्मी थी जबकि योगी जी की सरकार ने जिर्फ पांच वर्षों में बीस हजार से अधिक बेटियों को पुलिस में भरति किया है नारी की सुरक्षा, सम्मान और आउसर के ऐसे ही अनुभव के कारण यूपी की बेहन बेटियां कह रही है फर्क साफ है भाज़ों और बेहनों जम्मे दंगाईयों को आए दिन मंदु की नौक चाकू की अनी पर खेल खेलने वाले लोग योगी की के सरकार को सहन नहीं कर सकते वे पूरी ताकत लगा देंगे कि योगी जी फिर से ना आए मैं उत्तर प्रदेश के लोगों को कहना चाहता अगर इस प्रकार के तत्वा अपना खेल खेलने में थोड़े से भी सपल होए तो ये देश में उत्तर प्रदेश में पक्का कर लेंगे कि कोई उनको हाथ नहीं लगा सकता है वो पहले से जादा बेफाम हो जाएंगे वे और बरबादी लेकर के आएंगे ऐसे लोगों को कभी सफल नहीं होने देना है ऐसी ताकतों को कानून मानने के लिए मजबूर करना ही होगा और इसके लिए योगी जी की सरकार बहुत जरूरी है यूपी में हर वर्ग हर संप्रदाई की बेटियों को प्रगती के अपने केरियर बनाने के अउसरों का एक सिलसला योगी जीने शुरूर किया है वो जारी रहेगा बेटियों की शादी की उम्र को बेटों के बरावर करने के पीछे भी सबसे बड़ी प्रेणा यही है कि बेटे बेटी एक समान क्यूपी में आज लगवाग साड़े पाँच हजार रजिस्टर स्टार्ट अपस हैं जिन में से बहुत सारे स्टार्ट अपस में हमारी बेटियां भी डारेक्टर हैं इसी प्रकार मुद्रा योजना से भी जो बिना गैरेंटी के रण मिल रहे हैं इसमें भी लगवाग साट प्रतिशत से जादा महिलाए हैं बीते पाँच सालों में यूपी में लाखों बहने गाओं गाओं में बेंकिंग सेवाओं से जुड़ी हैं इस बजट में भी महिलाओं के लिए पिछले वर्ष की तुल्ना में बजट में बड़ोतरी की हमने बहुत बड़ी बड़ोतरी की है मैं अपनी बहनों बेटियों से विशेश तौर पर कहूँगा बीते पाँच साल में जो बड़लाव आया है ये दवांग और दंगाई मान सिकता ये लोग अगर मोगा मिला पिछले पाँच साल में उसको जो कानून हमेशा उनके माथे पर लटकता रहा उसके कान उनके जो गोरक धंदों में मुसीबते आई ये उसका बदला उत्तर पुदेश की बेहन बेटियों से लेना चाहते हैं इन्होंने कैसे कैसे लोगों को टिकर दिया है यानि लोग तंत्रक में जो लाज शरम नाम की चीज़ चाहिए वो भी छोड़ती है ऐसे ऐसे लोगों को टिकर दिया है उसी से आपको इनके भावी इरादे का पता चल जाएगा इसलिए मैं आप से भारी मतदान करने का आगरे भी कर रहा हूँ ठंड कितनी क्यों नहों पहले मतदान फिर जलपान ये आप जरूर याद रखिएगा तभी सुरक्षा, सम्मान और सम्रुदी सुनिष्चित करने वाली भाजपा सरकार प्रचन बहुमत के साथ फिर आएगी आपका एक वोट आपकी आशा, आकांग, शार्मान को पुरा करने का एक नई ताकत के साथ योगी जी की सरकार को काम करने का उसर देगा आपका हर वोट कमल के फूल पर पड़ेगा इसी विश्वास के साथ मुझे रूबरू आकर के आपके दर्शन करता तो मुझे भी एक नई उर्जा मिलती लेकिन हमें सर्वजन हिताय, सर्वजन सुखाय काम करना है और इसी कारण मैं आज वर्चुली आपके बीच आया हूँ आप भारी मतदान करके 2014 के, 17 के, 19 के सारे रकोड तोड़के भारी मतदान करके कमल के फूल को खिलाएंगे ये पूरा विश्वास है आपका बहुत बहुत धन्यवाद और योगी जी को अनेक अनेक शुब कामना है